जो लोग संक्रांति पर सिनेमाघरों में guntur kaaram देखने से चूक गए, उन्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। नेटफ्लिक्स पर Mahesh babu की फिल्म की रिलीज डेट फाइनल हो गई है। यह 9 फरवरी 2024 को आने वाला है। यह ओटीटी स्ट्रीमिंग दिग्गज पर 4 सप्ताह से कम समय में आ रहा है। guntur kaaram ने बॉक्स ऑफिस पर उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया जितनी उम्मीद की जा रही थी। फिल्म में Mahesh babu और sreeleela मुख्य भूमिका में थे। फिल्म के निर्देशक त्रिविक्रम श्रीनिवास थे। guntur kaaram ने बॉक्स ऑफिस पर 128 करोड़ रुपए की कमाई की है। सबसे बड़ी निराशा इसकी विदेशी कमाई थी। इसने 32 करोड़ रुपए से कुछ ही ऊपर की कमाई की। Mahesh babu विदेशों में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले तेलुगु सितारों में से एक हैं। नेटफ्लिक्स ने हाल के दिनों में कुछ बड़ी दक्षिण भारतीय फिल्में रिलीज की हैं। सबसे बड़े थे आरआरआर, राधेश्याम, लियो और सालार। प्रभास की सालार ने ग्लोबल लेवल पर काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। जाहिर तौर पर विदेशी दर्शकों को फिल्म के फाइट सीक्वेंस काफी पसंद आए। Mahesh babu की आखिरी फिल्म सरकारू वारी पाटा प्राइम वीडियो पर आई थी। guntur kaaram में Mahesh babu ने एक अंडरवर्ल्ड डॉन की भूमिका निभाई, जिसे एक पत्रकार से प्यार हो जाता है। फिर वह गुंटूर शहर में सभी अवैध सौदों का पर्दाफाश करता है। guntur kaaram को इसकी नियमित कहानी और मसाला मनोरंजन के टेम्पलेट के लिए आलोचकों द्वारा आलोचना की गई थी। यहाँ तक कि गाने भी दर्शकों को पसंद नहीं आए। अफवाहें उड़ी थीं कि Mahesh babu फिल्म के संगीत से खुश नहीं थे। सुपरस्टार एस एस राजामौली के साथ अपने बड़े प्रोजेक्ट एस एस एम बी उनतीस पर आगे बढ़ेंगे। यह एक जासूसी साहसिक फिल्म है जिसकी ज्यादातर शूटिंग अफ्रीका के जंगलों में की जाएगी। प्रशंसक उस फिल्म के लिए बेहद उत्साहित हैं। ओटीटी पर guntur kaaram Mahesh babu की नवीनतम फिल्म ने डिजिटल रिलीज की तारीख और प्लेटफॉर्म को लॉक कर दिया है। guntur kaaram OTT पर सिनेमाघरों में रिलीज होने के एक महीने भी नहीं हुए कि Mahesh babu और sreeleela की फिल्म 9 फरवरी 2024 को नेटफ्लिक्स पर आने वाली है। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।